नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ताउते तूफान के कारण बिहार में लगे येलो अलर्ट के बारे में। अरब सागर में जब से ताउते तूफान ने अपना पराक्रम दिखाना शुरू किया है, तब से ही इस तूफान का असर कई अन्य राज्यों पर भी देखने को मिल रहा है, जिसमें से एक बिहार का नाम भी शामिल है। बिहार राज्य में इस तूफान का असर इस तरीके से देखने को मिल रहा है कि जब से अरब सागर में तूफान का प्रभाव बढ़ा है, तब से बिहार के मौसम का मिजाज भी बदल गया है। बिहार के कई जिलों में अधिकांश बादल छाए हुए हैं तो कई जगहों पर बारिश भी देखने को मिली है। इसी को ध्यान में रखते हुए मौसम विभाग की तरफ से बिहार के जिलों में संभावित बारिश को देखते हुए येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम वैज्ञानिकों की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार ताउते की वजह से बिहार में अचानक चक्रवाती सिस्टम बन गया है। आगामी 48 घंटे तक बिहार एक चक्रवाती सिस्टम से प्रभावित रहेगा, लिहाजा लगभग पूरे प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश, तेज हवा और वज्रपात होने के आसार बन गए हैं। मंगलवार की शाम की बात करें तो शाम से ही ठंडी तेज हवाओं ने रात के तापमान में बदलाव भी देखने को मिला। इसके साथ ही राजधानी पटना सहित समूचे बिहार में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा भी चलती देखी गई। मंगलवार की दोपहर तक ताउते तूफान की वजह से समूचे प्रदेश में बादल छाए रहे। इसके अलावा विशेष मौसमी दिशाओं की वजह से कुछ जगहों पर, खासकर की दक्षिणी मध्य बिहार में हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। खासतौर पर गया में 50 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। फिलहाल चक्रवाती सिस्टम की वजह से मई के महीने में अभी तक के आंकड़ों से कहीं अधिक प्री मानसून बारिश हो चुकी है, जिसके बाद से बिहार वासियों को गर्मी में थोड़ी राहत जरूर मिली है। सोमवार को तपती धूप से लोग परेशान रहे, रात में भी गर्मी का असर रहा, लेकिन मंगलवार की सुबह से आकाश में बादल छाए रहने से धूप से लोगों को निजात मिली। साथ ही हल्की बूंदाबांदी ने लोगों को राहत दी। हल्की बूंदाबांदी से मौसम सुहाना हुआ, धूप नहीं निकलने से गर्मी कम रही। बूंदाबांदी को देखकर अंदाजा लगाया गया कि कुछ देर तक और बारिश होगी। वहीं मौसम विभाग ने बिहार के सभी जिलों को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। आईएमडी पटना की तरफ से मिली जानकारी के मुताबिक आगामी दो दिनों तक पश्चिमी और पूर्वी चंपारण, सिवान, गोपालगंज, सारण, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर, खगड़िया में सामान्य से मध्यम बारिश और दूसरी मौसमी आपदा खड़ी हो सकती है। इसके अगले दिन सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा और पूर्णिया में बारिश और बिजली गिरने की आशंका जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार ताउते का असर एक दो दिन में पड़ सकता है। इस दौरान आकाश में बादल छाए रहने की संभावना है। बुधवार को पटना का अधिकतम तापमान 38 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, अरब सागर में आए ताउते तूफान की वजह से कई राज्यों में हालत काफी ज्यादा गंभीर बनी हुई है। महाराष्ट्र समेत कई अन्य राज्यों में भीषण बारिश के साथ साथ समुद्र में बड़ी बड़ी लहरों को देखा गया है, जिसके कारण आम जनजीवन काफी ज्यादा प्रभावित हुआ है। इस दौरान विभिन्न राज्यों में कई लोगों की जान भी जा चुकी है। यही कारण है कि बिहार में मौसम की खराब हो रही परिस्थिति को देखते हुए मौसम वैज्ञानिक की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है, ताकि इस दौरान लोग अपने घर में रहे, मौसम खराब होने के समय कोई भी बाहर ना घूमे और बारिश होने की संभावना में लोग किसी सुरक्षित जगह पर खुद को बचा कर रखें। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।